नमस्कार मेरे लाडलों, क्या हाल चाल? I hope आप सब अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे। तो आज के इस वीडियो में class 12th के बच्चों के लिए very very most important question लेकर हाजिर हो गए हैं। और ये आपका जो very very most important question है ना, ये बहुत ही धमाकेदार क्वेश्चन है, ठीक है। ये ऐसा क्वेश्चन है दोस्तों कि इसमें आपके Board Exam में आना ही आना, मतलब इसको ना नहीं कह सकते, क्योंकि हम जो क्वेश्चन बनाते हैं वो पिछले 10 साल के प्रीवियस ईयर पेपर में जो बार-बार क्वेश्चन पूछा जाता है वही क्वेश्चन यहां पर मैं लेकर आता हूं। ये आसान बात नहीं है दोस्तों, बहुत ही कड़ी मेहनत के बाद ही ये सारी चीजें बनती हैं, ठीक है। तो अगर इन क्वेश्चंस को अगर आप तैयार करते हो, ये चुनिंदा क्वेश्चन है जो कि बार-बार रिपीट होते हैं हर साल। देखो 7 सेट बनते हैं, 7 सेट में से किसी न किसी सेट में ये क्वेश्चन आते ही आते हैं। अब अंक बदल जाए तो बात अलग है, लेकिन ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए इस चैनल को आपको एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखना है, ठीक है। इस चैनल को मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखना है, ये चैनल भूल ना जाना, इसलिए इसे सब्सक्राइब करके इसका नाम एक जगह लिख लेना। Board Exam में ना तहलका मचा देगा, देखना इस बार। इस बार तो लगातार एग्जाम टाइम में, एग्जाम के एक महीने पहले दिन भर लाइव रहेंगे हम लोग, दिन भर लाइव रहेंगे, ठीक है। और देखोगे हर सब्जेक्ट का अच्छा नॉलेज, ठीक है, अच्छा नॉलेज मतलब important question देंगे आपको। अच्छा, उससे पहले अगर आपको Board Exam में 500 में 500 लाना, याद रखना 500 में 500 लाना है तो आप हमारे ब्रह्मास्त्र कोर्स को जरूर ज्वाइन करें। ये कोर्स मात्र 499 में था, अभी आपको केवल 2 दिन के लिए केवल 99 में कर दिया गया है। जिन बच्चों को लेना है वो seven nine nine two zero eight seven three eight two से कांटेक्ट करें। इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा? इसमें आपको व्हाट्सएप पे पीडीएफ मिलेगा। कैसे मिलेगा? चैप्टर वाइज नोट्स मिलेगा, Physics केमिस्ट्री बायोलॉजी के लेटेस्ट नोट्स 2025 के Board Exam में आने वाले क्वेश्चन, यानी जो कोर्स से निकाल दिया गया उसे नहीं देंगे, उसे बाइकाट करके जो लेटेस्ट आया है 2025 के लिए उसे देंगे आपको। साथ ही साथ इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के सातों सेट के गेस पेपर मिलेगा, और ये एग्जाम के एक महीने पहले मिलेगा, अभी नहीं मिलेगा। अभी आपको 5 साल के प्रीवियस ईयर पेपर उसका सोल्यूशन देंगे, साथ ही साथ चैप्टर वाइज नोट्स देंगे। इतना तैयार कर लोगे ना मेरे लाडलों, तो ये जो 500 में 500 टॉपर, आपको बोर्ड टॉपर बनने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। तो जिन बच्चों को लेना इस नंबर से कांटेक्ट करें, स्क्रीन पे चल रहा है नंबर seven nine nine two zero eight seven three eight two, ठीक है। और आप Board Exam में अच्छा खासा नंबर ला सकते हो। और अब ये जो चीजें हम पढ़ाने जा रहे हैं, मेरी गारंटी है कि आपको ये 110% समझ में आएगा, और नहीं आएगा तो कमेंटवा में कमेंट कर देना भाई, नहीं आया तो मैं और बेहतरीन ढंग से आपको पढ़ाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। जहां तक मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि आपको जरूर समझ में आएगा, ध्यान से समझना, वीडियो जल्दी भागना मत। कभी कभार बच्चे क्या करते हैं, 1-2 मिनट देखने के बाद पराइन जाते हैं, तो ऐसा मत करना, भागने से कुछ मिलेगा नहीं, आप रुकोगे तभी मिलेगा, ठीक है। चलिए देखो, पहला क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव, और 2025 के Board Exam में कैसा होगा आपका पेपर, ये बड़ी बात है आपके लिए। 2025 के Board Exam में आपका कैसा होगा पेपर, ठीक है। तो ये पेपर आपका कैसे होने वाला है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। ये पेपर कैसा होने वाला है दोस्तों, ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको जानना बहुत जरूरी है और इसको हम भी जानेंगे, ठीक है। अभी थोड़ा लाइट जाने की वजह से ये बंद हो गया, चालू होने दो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो देखो 2025 के Board Exam में जब आप बैठोगे तो वहां पे आपको एक चीज देखने को मिलेगा, जैसे आप क्लास टेंथ में थे तो 20 बहुविकल्पी प्रश्न का उत्तर दिए थे, सेम वही पैटर्न आपको 2025 में भी देखने को मिलेगा। यानी अगर आप इंटर में हैं, class 12th में इस साल बोर्ड की परीक्षा देंगे, तो जो पैटर्न class 10th में आपको मिला था वही पैटर्न आपको इस बार मिलेगा, यानी 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। कितना दोस्तों? 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहां पे हम लोग 20 बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे और आसानी से इसे समझेंगे भी, ठीक है। अच्छा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी किसी बच्चे को। बहुविकल्पी प्रश्नों पर छोटे-छोटे जो प्रश्न होंगे, इस प्रश्नों पर सभी बच्चे ज्यादा ध्यान दें Board Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। छोटे-छोटे प्रश्नों पर ज्यादा बल दें, ठीक है। मैंने क्या बोला? छोटे-छोटे प्रश्नों पर ज्यादा बल दें, क्योंकि 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपको 20 नंबर दिला देगा। बाकी 30 नंबर आपको प्रैक्टिकल से 30, 20, 50। अगर आप प्यारे लाडलों अगर उस बचे 50 में आप 30 भी लाते हो तो आपका 80 परसेंट तो ऐसी बन गया। मतलब गिरी हालत में आपका फर्स्ट डिवीजन तो बनना ही बनना है, ठीक है। आप किसी वजह से फेल नहीं हो सकते, ये मेरी गारंटी है दोस्तों, ठीक है। चलिए देखो, एक वृत्तीय चालक कुंडली में जब धारा 2 एम्पियर से 18 एम्पियर, 2 एम्पियर से 18 एम्पियर, यानी कोई वृत्ताकार चालक है, कोई कुंडली है ऐसे, इसमें जो धारा देते हैं पहले राउंड पर 2 एम्पियर देते हैं, ध्यान समझना, उसके बाद दूसरे राउंड पर इसमें बढ़ाते हैं धारा 18 कर देते हैं। कितना कर देते हैं? 2 एम्पियर से 18 एम्पियर कर देते हैं। तो उस दशा में ये 2 एम्पियर से 18 एम्पियर बढ़ाने में, धारा बढ़ाने में कितना समय लेते हैं? ये लेते हैं 0.05 सेकेंड। यानी डेल्टा टी की वैल्यू कहो या फिर डी टी की वैल्यू कहो, ये जो 0.05 सेकेंड लेते हैं। ओके, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल यानी ई की वैल्यू दिया है 20 वोल्ट, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू कितनी है? 20 वोल्ट है। कुंडली का स्वप्रेरकत्व ज्ञात कीजिए। कुंडली का क्या निकालना है? स्वप्रेरकत्व, यानी यल का मान पूछ रहा है हमें, सूत्र लगाना ई बराबर L D I upon D T. अब देखो ये चीज सॉल्व है, ये सूत्र लगाएंगे। अब यहां पे देखो यही चीज पहले से लिखी हुई, प्रेरित विद्युत वाहक बल ई बराबर, प्रेरित विद्युत वाहक बल को ई से करते हैं, ई बराबर L D I by D T. यहां देखो यहां पे रखा गया है ई बराबर L D I upon D T, ठीक है। और यहाँ पे ई की वैल्यू 20 रख दिया गया है, एल एल ही है। D I by D T को लिख सकते हो I two minus I one, I two अठारह है, I one दो है, तो अठारह यहाँ पे रख दिया। डी आई के स्थान पे I two minus I one, I two minus I one, I two की वैल्यू अठारह, I one की वैल्यू दो है, और बटा डेल्टा टी की वैल्यू जीरो दशमलव जीरो पांच सेकेंड है, ठीक है। अब तीर्यक गुणा करेंगे, तीर्यक गुणा करेंगे, इसका इसमें गुणा करेंगे, 20 का गुणा जीरो दशमलव पांच सेकेंड, अठारह में से दो गई सोलह, तो ये सोलह बीस के नीचे चला आएगा, ठीक है। अब इसमें चार पंचे बीस, चार चौके सोलह, और इसको जब हल करेंगे तो आएगा एक बटे सोलह, एक में सोलह का भाग दोगे जीरो दशमलव छह दो पांच हेनरी आएगा। इस हेनरी को मिली हेनरी में बदलना है दोस्तों, किसमें बदलना है? मिली हेनरी में। तो एक हेनरी में होता है दस के घाते माइनस तीन हेनरी, ठीक है। और एक मिली हेनरी में, एक मिली हेनरी में दस घाते माइन, एक हेनरी में होता है दस घाते तीन हेनरी, दस के घाते तीन हेनरी। अगर एक हेनरी में निकालोगे तो ये हो जाएगा दस घाते तीन मिली हेनरी आ जाएगा, ठीक है। और इसमें दस के घाते तीन का गुणा करोगे तो कुल मिला के दस घात तीन का गुणा कर दोगे इसमें दस घात तीन, तो तीन जीरो यहाँ पे आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो बासठ दशमलव पाँच मिली हेनरी, ठीक है, बासठ दशमलव पाँच मिली हेनरी आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। क्या आ जाएगा? बासठ दशमलव पाँच मिली हेनरी। अब आगे बढ़ेंगे, अब देखिए आगे अगला क्वेश्चन है प्रश्नोत्तर संख्या एक का ख, एक का ख देखेंगे। म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट के पावर माइनस एक बटा दो, और उसके बाद जो है यहाँ पे ऑप्शन मिलाएंगे, इसका मान पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है, इसका मान पूछ रहा है। अब देखिए आगे यहाँ पे हो जाएगा C बराबर one upon four pi epsilon naught, ठीक है, C बराबर वन अपान, अब देखिए आगे, आगे देखेंगे, जरा ध्यान देना, थोड़ा हमने सोचा जलपान कर लेते हैं तो ज्यादा बेटर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे, जरा ध्यान देना।
देखो एक सूत्र होता है C बराबर one upon under root mu naught into epsilon naught, ये फार्मूला होता है, ठीक है। यहां से मेरे लाडलों तिर्यक गुणा करोगे तो अंडर रूट हो जाएगा mu naught into epsilon naught बराबर वन अपान सी, ठीक है। हमें देखो इसकी वैल्यू निकालनी, इसकी वैल्यू आप तभी निकाल पाओगे जब आप कुछ एक्स्ट्रा करोगे। तो ये चीज हम मीटेंगे क्योंकि इसकी पावर देखो, इसकी power minus one by two है, ठीक है, इसकी पावर क्या है माइनस वन बाई टू। तो ये सी की वैल्यू आप जानते हैं, प्रकाश की चाल होती है तीन गुणे दस पे घाते आठ, तीन गुणे दस पे घाते आठ मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। और यहाँ पे वन अपान, ये देखो अंडर रूट है ना, तो कोई चीज अगर करड़ी में रहे तो करड़ी में लिख सकते हैं एक्स की पावर एक बटा दो, ठीक है। अंडर रूट को क्या लिखेंगे, एक्स अंडर रूट के स्थान पे लिखते हैं इसकी किसी भी अंक की पावर एक बटा दो। तो यहाँ पे अंडर रूट है ना, अब नीचे mu naught into epsilon naught इसकी घात एक बटे का दो, ये नीचे से ऊपर जाएगा तो हो जाएगा दोस्तों mu naught into epsilon naught की पावर माइनस एक बटा दो। तो देखो म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट की पावर माइनस एक बटा दो की वैल्यू कितनी आई, तीन गुणे दस पर घाते आठ मीटर प्रति सेकेंड। ये देखो यही चीज का मान निकालना था जो कि यहाँ पे है, और इतनी की वैल्यू ये है। ऑप्शन में देख लो, ये बी नंबर ऑप्शन राइट है। हमें लगता है सबको समझ में आ गया, आ गया समझ में। चलिए आगे बढ़ेंगे। देखो यही चीज यहाँ पे सॉल्व किया गया है, ठीक है, जो मैंने अभी खुद से सॉल्व करा, ये मैं कॉपी में पहले से सॉल्व करा हूँ, तो इसे बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप वहाँ पे अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखो आगे, अब देखो आगे अगला क्वेश्चन है, जरा ध्यान समझना। अगला क्वेश्चन है, किसी तार का वैद्युत प्रतिरोध, यानी ये जो वैल्यू दिया है ये आर की वैल्यू दिया है 500 ओम है। इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वैद्युत प्रतिरोध का मान ये दिया है 500 ओम, ठीक है, और इसकी वैद्युत चालकता होगी, इसकी वैद्युत चालकता क्या है दोस्तों, देखो यहां पे एक सूत्र है, सूत्र क्या है, सूत्र है चालकता सी बराबर या आ, आ, सिग्मा बराबर भी लिख सकते हो, सी बराबर वन अपान आर, ठीक है। चालकता बराबर एक बटे प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध की वैल्यू 500 रखेंगे और एक में 500 का भाग देंगे तो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो ओम इनवर्स आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि नीचे ओम था और नीचे से ऊपर जब जाएगा तो ओम की पावर माइनस वन हो जाएगा, ये हमारे पास वैल्यू मिल जाएगी। अब देखो ये जो ऑप्शन था ये डी नंबर ऑप्शन राइट है, जो कि यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन है, ठीक है। ये है आपका डी नंबर ऑप्शन। हमें लगता है इसको भी समझने में आप सभी को कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, इसे भी समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे। अब देखो जरा, रेडियो एक्टिव पदार्थ से उत्सर्जित नहीं होता, यानी रेडियो एक्टिव पदार्थ से क्या उत्सर्जित नहीं होता दोस्तों? देखो रेडियो एक्टिव पदार्थ से अल्फा कण उत्सर्जित होता है, बीटा भी उत्सर्जित होता है, गामा भी उत्सर्जित होता है। ये जो प्रोटॉन है दोस्तों ये रेडियो एक्टिव पदार्थ से उत्सर्जित नहीं होता है, ठीक है। क्या नहीं उत्सर्जित होता दोस्तों? प्रोटॉन रेडियो एक्टिव पदार्थ से उत्सर्जित। देखो रेडियो एक्टिव पदार्थ से प्रोटॉन, प्रोटॉन उत्सर्जित नहीं होता, याद रखना। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। 2025 के Board Exam में 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए छोटे-छोटे प्रश्न पर जो एक नंबर वाले प्रश्न आते थे अब वही आएंगे बहुविकल्पी प्रश्नों में 20 बहुविकल्पी प्रश्न बनकर। तो आप सभी बच्चे छोटे प्रश्न पर ज्यादा ध्यान दें और बड़े प्रश्न पर भी ज्यादा ध्यान दें, ठीक है, क्योंकि बड़े के चक्कर में आप छोटा करना भूल जाते हैं। तो आप एक काम करो, मेरा सजेशन ये है कि आप बड़े प्रश्नों पर ज्यादा ध्यान दो तो छोटा अपने आप ही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो छोटा प्रश्न बनता है वो बड़े प्रश्नों से ही काट कर बनता है। इसलिए मेरा सजेशन यही है कि बड़ों बड़े प्रश्न पर आप विशेष गौर करें मेरे लाडलों, <clears throat> ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित कण एक ही वेग से गतिमान है, अधिकतम डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य वाला कण है। अधिकतम डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य वाला कण क्या है मेरे लाडलों, इसको हम पहले समझते हैं। देखो, अधिकतम डी ब्रॉगली वाला तरंग दैर्ध्य क्या है, तो इसमें तो इलेक्ट्रॉन बताया गया है कि इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है। देखो ये है अधिकतम डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य वाला कण क्या है, इलेक्ट्रॉन है। कैसे है इसको देख लो। देखो यहाँ पे सॉल्व करा है, उसको जरा समझते हैं कि कैसे है। इन्होंने बोल दिया कि भाई फलाने पागल हैं, तो कुछ तो सिद्ध करके दिखाना पड़ेगा ना कि पागल है। देख लो, देखो डी ब्रॉगली के अनुसार लैम्डा बराबर सूत्र होता है एच अपान पी, ठीक है। एक सूत्र होता है एच अपान पी, और पी संवेग है तो पी बराबर होता है दोस्तों यम वी, ठीक है, जो कि इस सूत्र यहाँ पे लिखा हुआ है। जहां यम है कण का द्रव्यमान, अतः ई एन पी और अल्फा में से में से इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान सबसे कम होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान सबसे कम होता है, वह अल्फा कण का द्रव्यमान सबसे अधिक होता है। बाकी बाकी सब बीच में होते हैं। इलेक्ट्रॉन का सबसे कम, अल्फा कण का सबसे ज्यादा होता है दोस्तों। देखो यहाँ पे यम, अगर जिसका द्रव्यमान सबसे कम होगा, यम को अगर देखें उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगी, जिसका द्रव्यमान सबसे ज्यादा होगा उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगी। तो यहाँ पर तो इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो सबसे कम है, इसलिए उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगी। तो ये फार्मूला से ही मिल गया कि ऐसा क्यों होता है। देखो यहाँ पे लिखा है, उपरोक्त डी ब्रॉगली सूत्र के अनुसार इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है। मैंने भाई कहा क्यों होता है, तो इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है सबसे कम होता है, इसलिए इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है, क्योंकि यह व्युत्क्रमानुपाती है। नीचे वाला कम होगा तो ऊपर वाला बढ़ जाएगा, नीचे वाला बढ़ेगा तो ऊपर वाला घट जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन का सबसे कम होने के कारण इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है। इसीलिए दोस्तों इसका जो ये पहला ऑप्शन था ये राइट था, ठीक है, क्या था, राइट था। अब आगे देखो, चलिए अब हम अगले ऑप्शन की ओर बढ़ेंगे और ध्यान से समझेंगे। अगला है, वह पदार्थ जो किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में क्षीण चुंबक प्राप्त कर लेता है उसे क्या कहते हैं? यानी वह पदार्थ जो किसी चुंबकीय क्षेत्र में, कोई पदार्थ है उसे चुंबकीय क्षेत्र में रख दो तो चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में क्षीण चुंबक प्राप्त कर लेता है, यानी वो भी चुंबकित हो जाए। अब इसको समझते हैं, आइए समझते हैं दोस्तों, आइए समझते हैं कि इसका कारण क्या है। देखो ध्यान देना, जैसे अभी कोई चुंबक के समीप में अगर हम कोई लोहा रख दें, क्या रख दें, लोहा, तो वो जो लोहा है ना धीरे धीरे वो भी चुंबक बन ही जाएगा। तो यहां पर वह पदार्थ जो किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में क्षीण चुंबक प्राप्त कर लेता है उसे हम प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? प्रतिचुंबकीय। और प्रतिचुंबकीय जैसे कापर है ना, इस तरीके से एंटीमनी, बिस्मथ, एजी, पी, लेड है, सिलिकॉन है, एचजी है, एच टू, ढेर सारे हैं, ये जो है प्रतिचुंबक में आते हैं। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, जरा ध्यान समझना। अब हम हमारे बहुविकल्पी प्रश्न एंड होते हैं, अब हम पहुंचेंगे बड़े प्रश्न की ओर। ठीक है, बड़े प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। ठीक, अब बड़ा प्रश्न अगले वीडियो में, अभी तो ये हमारा बहुविकल्पी प्रश्न हल हो गया, अगले वीडियो में आपको बड़े प्रश्न भी लेकर हाजिर होंगे। अच्छा, जो हम आपको नोट्स देंगे चैप्टर वाइज, यही, यही हैंड रिटन के साथ ऐसे ही होगा। ठीक है, जैसे Physics के आपको लगभग, अ, सात पच्चे पैंतीस सेट देंगे ऐसे ही हैंड रिटन नोट के साथ कोर्स में। ठीक है, तो जिन बच्चों को लेना है इस तरीके से आप पेमेंट करके नाइन नाइन में, अभी आप दो दिन का समय है, दो दिन में आप ले लोगे ना, चार सौ निन्यानवे में ये कोर्स हो जाएगा। तो अगले वीडियो में आपको मैं इन्हीं का जो अभी देख रहे हो ना, इन्हीं का पूरा सोल्यूशन दूसरे प्रश्न से दिखाऊंगा। वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो इसलिए हम यहीं ब्रेक कर रहे हैं, तो दूसरे से हम चालू करेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, तो अगली वीडियो आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।